आज मैं जो अचार बनाने वाली हूँ ना, इसे आप तुरंत बनाओ और तुरंत खाओ, वो वाली अचार है। आज मैं बैंगन, आलू और गोभी का बहुत ही टेस्टी अचार बनाने वाली हूँ, तो video को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही टेस्टी recipe है। तो यहाँ पे देखिए, ये लंबे साइज़ के जो कलौंजी वाले बैंगन होते हैं, उसे मैंने इस तरह दो पीस में काट के और बीस से चार चीरा लगाया और ये पटैटो आलू जो है बेबी पटैटो, उसे दोनों को उबाल लिया और साथ ही साथ यहाँ पे गोभी को भी मैंने उबाल लिया। तीनों को उबाल के इसे धूप में रख देना है एक घंटे के लिए। उसके बाद जब धूप से हम लाएंगे, अब हम जो भी बेबी पटैटो जो छोटे वाले आलू हैं उसे हम पहले छील लेते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे छोटे वाले आलू का ही यूज़ करो, आप यहाँ बड़े आलू को भी यूज़ कर सकते हो। पर होता है क्या है ना कि जो छोटे वाले आलू होते हैं ना, मार्केट में अभी मिलते हैं और इसकी सब्ज़ी वगैरह अच्छी नहीं लगती है, तो इसके अच-, अचार बना के खाओ, बहुत ही टेस्टी होता है। तो इस तरह से हमने छोटे वाले आलू को यहाँ पे छील लिया है और साथ ही साथ अब हम इसे कट लगा लेंगे, दो इसे दो फाक में काट लेंगे। तो ये वाले जो अचार है ना, आप इसे तुरंत बना के तुरंत खा सकते हो। हाँ, लेकिन ये अचार आप ज़्यादा लंबे समय तक इसे स्टोर करके नहीं रख सकते हो क्योंकि ये ख़राब हो जाती है। बस आप इसे बहुत तो चार से पाँच दिन तक खा सकते हो, वो बस इतना ही दिन ये अचार को आप खा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे सबको कट कर लिया है। उसके बाद ये जो बैंगन थे उसे भी हम डाल देंगे और साथ ही साथ यहाँ पे गोभी को भी डाल देंगे। तो ये विंटर का समय है, सारी सब्जियाँ बहुत ही मार्केट में अवेलेबल होती है, गोभी तो बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आप ये वाला अचार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, काफ़ी टेस्टी होता है। उसके बाद इसमें कुछ ज़्यादा मसाले भी ऐड नहीं होते, बस मैंने यहाँ पे एक चम्मच, दो चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देती हूँ, अपने जितना आपको तीखा चाहिए मैंने एक चम्मच डाला। उसके बाद यहाँ पे जमैन है और कलौंजी है, उसे एक चम्मच डाल देंगे। उसके बाद सरसों पाउडर यहाँ पे हम डालेंगे, एक से दो चम्मच सरसों पाउडर डालेंगे। और यहाँ पे फिर मैं यहाँ पे नमक डाल दूँगी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इसमें और कुछ भी ऐड करने की आपको ज़रूरत नहीं है, मतलब ज़्यादा मसाले में ये नहीं बनता है। और उसके सबसे इम्पॉर्टेंट सरसों तेल डालेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा सस्ते में अचार ये बन जाता है क्योंकि इसमें बहुत ही कम मसाले ऐड होते हैं और साथ ही साथ बहुत जल्दी बन जाता है। तो बस सरसों तेल डाल के इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो पहले सबसे पहले आ, आपको सरसों तेल यहाँ पे छोटी वाली कटोरी से आधी कटोरी में ही बस बन जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं होती है। और सरसों तेल मैंने कोई गर्म वगैरह करके नहीं डाला है, बिल्कुल जैसे नॉर्मल सरसों तेल होते हैं वही डाला है। उसके बाद इस तरह से आपको टॉस करना है ताकि सारे मसाले ना गोभी, बैंगन और आलू में अच्छी तरीके से कॉट कोट हो जाए, ताकि सारे मसाले अच्छे से बैठ जाए। तो पहले इस तरह से टॉस करके हमें सारे मसालों को मिक्स करना है। उसके बाद अच्छे से कोई कलछल लेके आपको एक बार चला लेना है और चला के आप इसे क्या करना कि एक दिन के लिए धूप दिखा देना, और नहीं तो आप इस तरह से भी इसे खा सकते हो, काफ़ी टेस्टी होता है। पर आप कुछ एक दो घंटे के लिए धूप दिखा दोगे ना तो इसमें थोड़ा सा खट्टापन आ जाएगा, तो और भी टेस्टी लगेगा। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी अचार बन के तैयार हो चुका है। मैंने एक दिन धूप दिखाया और फिर उसके बाद से ही हम लोग रात से इसे खाना तैयार कर दिए। तो आपको video कैसा लगा जरूर बताइएगा। Okay bye, thank you for watching this video.